खवरदार की अभी पच्छकू, खवरदार जो हमारे तरफ नजर लगाई, ना खोने का डर ना पाने की लाल सा, वो दोनों में से उपर रख रहा हूं अपने को मैं हमरे साथ हैं कॉंग्रेस के वरिष्ट मंत्री आलमगीर रामेश्वर जी, इसलिए कंफ्यूजन हो रहा है, क्योंकि अभी मंत्री मंडल का रिसफल का बात हो रहा है, आपको डर है, मुझे कोई डर नहीं है, किसी सी डर नहीं है, ना खोने का डर ना पाने की लाल सा, वो दोनो पहले जो कॉंग्रेस में लोगों का जुणने का लहर था, या पार्टी जो समर्थन हासिल की लोगों का, ऐसा क्या हो गया कि दो साल में कोई विधायक अब नहीं रहना चाह रहा है, मिल बैठ करके आपने अहम सवाल पूशा है हमसे, मैं समझता हूँ किस पार्टी में, आप भी जब प्रदेश अध्यक्ष थे, तब हला हुआ था कि आपके विधायक पर डोरे डाले जा रहे हैं, लेकिन उस समय के बाद कुछ महिनों तक मामला सांत रहा, अब आपके विधायक पकड़ा गया, ऐसा है कि उस समय हमको मालूम हुआ, मालूम करता रहता था, मिलता तक मालूम मुझे हुआ, मालूम हुआ, तो मैंने खवरदार किया भी पच्छ को, खवरदार जो हमारे तरफ नजर लगाई, बुरी नजर लगाई, नतीजा यह हुआ कि लगए साल भर, बुरी नजर हमारे पार्टी के तरफ नहीं उठा पाए हूँ, आज की आवरा मैंने पार्टी ने जो एफाई आर कराया विधायकों के खिलाब, उसको लेकर अलग-अलग विधायकों की अलग-अलग राय है, जादा तर लोग मान रहे हैं, पार्टी ने हडबड़ी कर दिया, यह गलत स्टेंड था, रामेस्वर जी क्या मानते हैं, अब जब की कांड दर्ज ह हो गया है, तो एक पुर्व पुलिस पता दिखारे होने के नाते, मेरी राय यही होगी, कि अनुसंधान जल्द से जल्द हो, दूद का दूद, पानी का पानी हो जाए, लेकिन कॉंग्रेस तो उनके लिए अपील कर सकती थी, ना कोट में अधिकार है कि सेशन चल रहा है, उ भी कॉंग्रेस का जारखंड में है, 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 पुरा, राय दिए